आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पास्ता की रेसिपी और ये pasta recipe बहुत ही इजी है। घर पे आप रखे सामान से इसको बना सकते हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है बनाने में और एकदम टेस्टी Spicy Pasta बनके तैयार होता है। ये देखिए टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है ये। तो आप भी इसे एक बार बना के ट्राई करें अगर आपको पास्ता पसंद है तो।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा आपका Sushma ki Rasoi में स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ मैं कढ़ाई में ले रही हूँ तीन कप पानी और पानी को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। इसके साथ मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच नमक और इसी के साथ यहाँ पे एक चम्मच डाल रही हूँ ऑलिव ऑयल। थोड़ा सा पानी यहाँ पे गर्म हो गया है। अब यहाँ मैंने एक कप पास्ता लिया है। यहाँ पे मैंने एल्बो पास्ता लिया है, आप कोई भी पास्ता यूज़ कर सकते हैं। बस इसे हमें यहाँ पे बॉईल कर लेना है। तो नाइन्टी परसेंट हमें इसको बॉईल करना है, बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करेंगे, सिर्फ नाइन्टी परसेंट करेंगे। अब यहाँ पे देखिए बीच में मैं ले रही हूँ यहाँ पे हाफ़ कप पानी मैं इसका पास्ता का ले लूँगी और इस पानी को हम यहाँ पे बाद में यूज़ करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैं हाफ़ कप पानी निकाल ले रही हूँ। इससे जब हम पास्ता में इसको डालेंगे बनाते वक्त तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पे देखिए हाफ़ कप पानी मैं निकाल चुकी हूँ, इसको साइड में रख देते हैं। और पास्ता भी यहाँ पे देखिए बॉयल हो चुका है, कलर चेंज हो गया है। ये देखिए पास्ता का कलर एकदम चेंज हो चुका है और इसको मैं निकाल लेती हूँ अब बाउल में। इसे हमें धोना नहीं है, हम बाउल में निकाल के इसको रख लेंगे। तो यहाँ सारा पास्ता मैं निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पास्ता मैंने निकाल लिया, इसको साइड में रखते हैं। कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच यहाँ पे डाल रही हूँ मैं ऑलिव ऑयल। इसी के साथ यहाँ पे डाल रही हूँ वन टेबल स्पून यहाँ पे बारीक कटा हुआ यहाँ पे गार्लिक डाल रहे हैं, यानी लहसुन डाल रहे हैं। थोड़ा सा इसको भून लेंगे, जलाना नहीं है, बस हल्का सा इसको भूनना है। अब यहाँ पे डाल रही हूँ एक प्याज, बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज है ये, मीडियम साइज़ का, वो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। इसको भी यहाँ पे थोड़ा सा भून लेंगे, हल्का सा भूनना है। तो यहाँ पे देखिए ये भी भून के तैयार है। ये देखिए यहाँ पे ये भुन चुका है। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो टमाटर का पेस्ट। लाल लाल टमाटर लेने हैं आपको और उसको मिक्सी में पीस लेना है और फ्लेम को लो करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और अच्छे से इसको भूनना है। तो टमाटर जब तक अच्छे से भुन ना जाए, तेल ना छोड़ दे मसाला, तो यहाँ पे हमें तब तक भुनना है। और ये देखिए टमाटर अच्छे से भुन गया। अब आधा चम्मच नमक डाल रहे हैं यहाँ पे, आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच ऑरिगेनो। आप इसकी जगह मिक्स हर्ब्स भी डाल सकते हैं, फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। ये देखिए मसाला भी अच्छे से भुन गया है। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक पिंच यहाँ पे चीनी डाल रही हूँ, इससे फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा, सारी चीज़ें बैलेंस हो जाएंगी मसाले वगैरह। तो अब जो हमने हाफ कप पानी निकाल के रखा था पास्ता का, वो मैं निकाल इसमें डाल देती हूँ और इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ा सा गाढ़ा कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है मसाला।
अब यहाँ पे एक चौथाई कप मैं डाल रही हूँ दूध और एक चौथाई कप यहाँ पे मैं घर की मलाई डाल रही हूँ, आप क्रीम भी डाल सकते हैं। एक चम्मच बटर डाल रही हूँ यहाँ पे और अच्छे से मिक्स कर लेंगी और मिक्स करते करते ये गाढ़ा हो जाएगा मिक्सचर थोड़ा सा। तो यहाँ देखिए मिक्स कर लिया और अच्छे से ये गाढ़ा हो चुका है। हल्का सा गाढ़ा करना है, थोड़ा सा मैंने इसको बॉईल देखिए इसमें आ रहा है। अब पास्ता इसमें डाल देते हैं। तो यहाँ पे देखिए पास्ता मैंने इसमें डाल दिया है और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा जो ये ग्रेवी है इसको थोड़ा सा गाढ़ा होने देंगे, ऐसे आप चलाते रहेंगे तो ये गाढ़ा हो जाएगा। पास्ता यहाँ पे बनके तैयार है। इसमें मैं डाल दे रही हूँ मोज़रेला चीज़। तो मोज़रेला चीज़ आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना भी आपको पसंद है, कम या ज़्यादा। तो यहाँ मैंने डाल दिया है एक चौथाई कप मैंने यहाँ पे मोज़रेला चीज़ यूज़ किया है और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे यहाँ पे। तो यहाँ देखिए आप टेक्सचर देख सकते हैं पास्ता का, बहुत ही बढ़िया पास्ता बनके तैयार हुआ है और घर के ही सामान से आप इसे बना सकते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है, खाने में बहुत ही टेम्पटिंग है। पास्ता बनके तैयार है, चलिए सर्व कर लेते हैं। ये देखिए आप, ये देखिए मोज़रेला चीज़ है इसमें, तो कितना बढ़िया इसमें देखिए टेक्सचर आ रहा है। तो यहाँ पे मैंने इसको सर्व कर लिया है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया, बहुत ही यमी। आप घर पे बनाएंगे एक बार तो आपको बार बार बनाना इसको पसंद आएगा। अब इस पर मैं डाल दे रही हूँ ऊपर से चिली फ्लेक्स और हरा धनिया डाल देंगे बारीक कटा हुआ, ताकि ये देखने में भी अच्छा लगे। तो यहाँ देखिए Spicy Pasta बनके तैयार है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank you.